नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का टार्गेट भी था लोग के इस प्लेट भात पर मैं प्रमोद एक बार फिर से उपस्तित हुआ आपके सम्मक यूपिटेट साइकोलोजी के पोर्शन को ले करके जैसा कि पिछले सेसन में हम लोगों ने बाल विकास के अवस्थाओं के अध्यन के करम में सबसे पहली अवस्था सैसवा अवस्था का अध्यन किया वापर हम लोगों ने समझा सैसवा अवस्था के कुछ प्रमुप पिसेस्ताओं को आज के इस सेसन में अध्यन किया जाएगा बाल्विकास की दूसरी अवस्था और महत्वपूर अवस्था बाल्य अवस्था के बिशे में लोग जानकारी प्राप्त करेंगे बहुत जादा ही इसमें कुछ टॉपिक होता नहीं है बस इग्जेक्ट आपको केवल जानकारी देना होता है कि आप किन बारिकियों को ध्यान देंगे बाल्य अवस्था का अध्यन करने के दौरान मानक वर्गी करन जब इसका किया गया तो इसकी समय सीमा बताई गई आपको 6 वर्ष से लेकर के 12 वर्ष 6 वरस से 12 वरस का समय होता है बाल्यवस्था का समय एद्यप की बाल्यवस्था की जो शुरुआत होती है पिछली बीडियो में हमने आपको समझा दिया था कि 색वावस्था के अन्तिम दिनों अर्थात की टेन से 6 वरस को हम कहें तो वहीं पर बाल्यावस्था प्रारम होती है उसे हम प्रारम्बिक बाल्यावस्था कहते हैं इसका मतलब यह है कि बाल्यावस्था के जितने लक्षन जो विसेश्थाएं इस उम्रकी होती है उन विसेश्थाओं का जो प्रारम होता है वो प्रारंबिक बाल्यावस्था में हो जाता है यहाँ वहाँ पर इसके प्रमोख विसिष्टताय जहलकने लगती है लेकिन वो अपने प्रगारतम रूप में दिखाई देती है 6 से 12 के बीच में आज हम लोग इस सेसन में बाल्यावस्था को फोकस करके कुछ माधपुन जानकारियों को प्राप्त करेंगे यह वो जानकारियां होंगे जो हमको आए जे टीचर हमारे कारियों के निस्पादन में माधपुन योगदान देंगे पाल्यावस्था को यदि कहा जाए तो यहाँ जीवन का निर्मारकारी काल हम कह सकते हैं इसको निर्मारकारी काल कहने का मतलब है इसका ये सेंस बनता है कि ये वो वस्था होती है जिसमें हम अपने जीवन को एक नया नजरिया देते हैं एक नया आयाम देते हैं क्योंकि बिद्याले से हम जोडते हैं अपने भविश्यू को बनाने के लिए और एक नए मार्ग पर हम चलने का प्रयत्न करते हैं यह देप की सैस्वावस्था के समय प्रारंबिक पाट साला जो हमारी परिवार की होती है उस परिवार में हम जो कुछ भी फंडामेंटल जानकारी प्राप्त करते हैं वो फंडामेंटल जानकारी वो हमारे जीवन को तो एक दिशा देगा ही आधार हमारा तय हो जाता है देप की सैस्वावस्था में लेकिन उस आधार को समारने का उसको सजोने का एक उपियुक्त माहौल मिलता है पाल्य वश्था के समय में विकाज की यहाँ पर हम लोग इन्वाइर्मेंट से अच्छी तरीके से जुड़ जाते हैं यहाँ पर हमारा परिवेश हमको कुछी तरीके से प्रभावित करने लगता है सीखने के नजरिये से भी चाहे फिर वो भासाई कोसल हो चाहे फिर वो सामाजी कोसल हो चाहे पिर वो संग्यानातमक छमता हो विबिन प्रकार की बारिकियों को हम सीखना प्रारम कर देते हैं इसलिए पाल्य अवस्था को आप कह सकते हैं संचिप्त रूप में कि जीवन का निर्मारकारी काल है ये और इतना ही नहीं जीवन का निर्मारकारी काल ही नहीं है विद्य विद्यालय अवस्था यानि कि जिसको pre-school age बोला जाता है एक प्रसन ये पूछा करता है pre-school age कौन है यानि कि विद्यालय में प्रवेश की पूर्व अवस्था कौन सी होती है जब ये प्रसन पूछे तब आप वहाँ पर उम्र को सही करिएगा 3-6 वर्स क्योंकि यहाँ पर विद्यालय जाने की जो अनुभूती है वो बच्चे के मस्तिस्क में उत्पन होने लगती है 2020 की जो सिक्षा नीती आई है 2020 की इसको इसी लिए pre-school age को ही देखते हुए इसके लक्षणों को ही देखते हुए 3-6 वर्स के बच्चों को भी इसकूल में प्रवेश से संबंदि मुद्य को प्रश्तुत किया गया है आधनबाडी केंद्रों में इन बच्चों को इंट्री करवा करके बाडी लेंग्वेज इनका इस तरीके का विक्सित करवा दिया जाए ताकि वो 6-12 की अवस्था में जब जाएं तो पूरी तरीके से इसकूली महौल में ढ़ल जाएं तो प्री इसकूल एज होता है 3-6 लेकिन इसकूल एज कौन होता है 6-12 यानि की बाल्य अवस्था तो जब आप से ये प्रसंद पूछे कि विद्याले की अवस्था कौन सी अवस्था होती है तो आप इसको सही करिएगा तो पहला पॉइंट इसका हमने समझा दिया कौन सा लिखते चलें आपको ताकि क्लियर होता चले पहला जो पॉइंट बाल्य अवस्था में हमारे समझने लायक है वो पहला पॉइंट हम लोग समझेंगे पहला पॉइंट जीवन का निर्मार कारी काल हम बहुत संचिक तुरूप में लिख रहे हैं ताकि आपका क्लियर होता र आप इसको बोल सकते हो विद्यालय की अवस्था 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 विद्यालय की जब पूछे तब आप बाल्य अवस्था पर चले आईएगा अब जब खेल कूद की अवस्था इसको कहेंगे तो सिंपल सी बात है खेलने कूदने में वही बच्चा इंट्रेस्टेड होगा जिसके अंदर इस फूर्ती होगी यानि कि जो इसमाल्ट बालक होगा वही बालक ख चुट्टी होई नहीं कि तेजी से दवरते होई घर की तरफ भागे और कोई भी काम हो तमाम प्रकार के खेलों में हम लोग अपनी सारीरी की स्फूर्ती को पच्चपन में दिखा चुगे हैं इस फूर्त की अवस्था होगी तब जब खेल कूद और इस फूर्त की जीवन की गंधी अवस्था भी हम इसको कहेंगे गंदी अवस्था क्यों कहेंगे कि जब हम खेलने कुदने में ज़्यादा लिप्त रहेंगे तो साफ सुतरा थोड़ी ने रहेंगे मिटी धूल इत्यादी अब के बच्चे तो थोड़े से जो नए दोर में आ रहे हैं फोरजी स्पीड वाले बच्चे हम कह सकते हैं या इस जनरेशन की कह सकते हैं जो टेक्निकल जनरेशन के बच्चे हैं टेक्निकल जनरेशन के जो मम्मिया हैं बच्चे को गंदा कहा होने देती हैं अभी तो बच्चा नीचे फर्स पर पड़ा ही नहीं उठा करके उसको पोंचा लगाना सुरू कर देंगी, पोंचना सुरू कर देंगी, तो अभी बच्चे गंदे नहीं हो पाते हैं, लेकिन आपन लोग के बच्चपन में, जितना जादा मिट्टी में दोड लेते थे, जितना जादा खेल कूद में हम लिप्त हो लेते थे, उतन परियत यही होता है कि बिक्सित होने का सबसे उपियुक्त आउसर वही था जिसमें बच्चा स्वतंत्र हो करके धूल मिट्टी में अपने मित्रों के साथ अपने उमर के बच्चों के साथ खेलने कुदने में जितना ज़्यादा लिप्त होता था उतना ज़्यादा उसके विक खेलों के माध्यम से आत्मसाद कर लेते हैं जिन परंपराओं को वो बड़े लोगों के द्वारा समाज में घटित होता हुआ देखते हैं उसको वो अपने खेलों में रूपांतरित कर लेते हैं उसको अपने खेलों में वो उतार लेते हैं और उसी खेल के माध्यम से वो सामबेगिक विकास के दिरिष्टी से अनोखा काल और सीखने का अनोखा काल कौन होगा सैस्वा वस्था होगा सामबेगिक विकास का अनोखा काल आपी सवस्था को कहोगे विकाज कि इस अवस्था में बच्चे का संबेग बिल्कुल नियंत्रित हो जाता है संबेगों पर प्रोल बना लेता है बच्चाई सवस्था में, सैस्वा उस्था का बच्चा वहाँ पर संबेगों में तीब्रता पाई जाती है, उग्रता पाई जाती है, प्रबलता पाई जाती है, तीनों सब्द देकर के परिक्षा में क्योस्चन पोचता है, संबेगों में उग्रता, संबेगों में प्रबलता ये सब सहस्वावस्था का नेचर होता है लेकिन बाल्यावस्था में जब बालक पहुंशता है तो धीरे धीरे यह थार्थ से वो जुड़ने लगता अपने वास्तविक जीवन जगत से वो जुड़ जाता है उनको बारीकी से सीखने का प्रेत्न करत इसलिए संबेग पर वह कंट्रोल प्राप्ट कर लेता है इसलिए संबेगिक विकास के नजरिये से इसको अनोखा काल बुला जाता है सीखने का अनोखा काल पूछे तो सैस्वा वस्था सही करिएगा लेकिन जीवन का अनोखा काल पूछे तो आप उसे बाल्य वस्था सही करिएगा ये कुछ महात्वपुन फैक्ट हैं बाल्य अवस्था को लेकर के जिसकी जानकारी आपको इतम सुरू में ही हो जानी आवस्यक होती है ये तो कुछ महात्वपुन जानकारियां हो गई वन लाइनर के इसाब से जैसा कि यूपी टेट के एक्जाम में पूछा जाता है जो यू होगा हम बाल्य अवस्था की विसेश्थाओं की तरफ अग्रसरीत हों कुछ महात्वपुन विसेश्थाओं को समझें बाल्य अवस्था की और विसेश्थाओं को किस नजरिये से समझना है ये पहले ही हम आपको क्लियर कर देते हैं हम अजे टीचर अध्यापक हम अजे टी बच्चों के उम्र की विशेष्टाओं का अध्यन करते हैं इसलिए क्योंकि हमको बच्चों के बेवहार को परिमारजित करना है और उसमें भी सबसे महत्वपूर अवस्था हमको हमारे सामने आजाती है बाल्य आवस्था क्योंकि इस उम्र के बच्चे हमारे समग चुहते हैं हम इनको पढ़ाते हैं हम इनके प्योहार का परिमारजन करते हैं इसलिए इस उम्र की विशेष्थाओं को जब भी आप पढ़ेंगे आपको टीचिंग के नजरिये से पढ़ना होगा यानि कि इस उम्र की कोई भी विशेष्था होगी उसको आप सिक्षण के साथ कैसे संबंदित करेंगे एक बड़ा त्यंसंग आता है यूपी टिट की तयारी करने वाले बच्चों को कि पेड़ोगाजी सर कहां से साइकोलोजी की हम सीखें देखो मैं आपको सिंपली बता दू कि साइकोलोजी की कोई पेड़ोगाजी होती ही नहीं अलग से कुछ नहीं होता है आपका नजरिया ही साइकोलोजी की पेड़ोजी को तयार कर देता है बाल्यावस्ता को पढ़ें तो आप इस बात का ध्यान रंख्या की बाल्यावस्ता के बच्चों को पढ़ाना है तो जब यह बात आपको ध्यान में रहेगी तो प्रतेख विसेश्ता को आप कैसे इस्टिमाल करोगे अपने teaching process में किस तरीके से उस विशेष्टा को आप समझाओगे किस तरीके से उस विशेष्टा का समयोजन करोगे अपने क्रियाओं में वोई पेड़ोजी हो जाएगा तो एक line में फिर से मैं आपको समझा देता हूँ कि बाल्य वशेष्टा की विशेष्टाओं का अधियन हम करेंगे एज टीचर तो हमारे सिक्षण की प्रकरिया में उसका क्या लाब होगा उसका किस प्रकार से हम इस्तिमाल कर सकते हैं ये चीज को भी हम समझते चलेंगे तो बाल्य वश्था exact clear हो जाएगे आईए बाल्य वश्था की कुछ प्रमुग विशेष्टाओं की तरफ हम आगे बढ़ते हैं और सबसे पहली विशेष्टा बाल्य वश्था की हम रखते हैं सारी रिगविकास जब आप सैस्वा वस्था को पढ़ चुके हैं तब आपको विसेश्थाओं को पढ़ने में कोई कठिनाई नहीं होनी चाहिए क्योंकि सैस्वा वस्था में जो विसेश्थाओं हैं आपको उने पहले ही बता दिया कि मनुष्य की जो उम्र होती है शुरुवाती 0-18 ये परिवर्तन की वस्था होती है यानि कि सहिस्वा वस्था में जो विस्थाइं होती हैं बाल्य वस्था में उसी में परिवर्तन हो जाएगा कि सोरा वस्था में उसी में परिवर्तन हो जाएगा तो विस्थाओं की टॉपिक वही रखेंगे जैसे विशेष्टा रहेगी मानसिक विकास इससे फायदा क्या होगा हम जो परिवर्तन है ना उसको exact समझ पाएंगे और उसी तरीके में जब धल करके हम पढ़ेंगे तो exactly हम बाल विकास को पढ़ पाएंगे और बाल विकास को समझ पाएंगे पहली विशेष्टा आपके सामने यह और आपका तयार हो जाएगा यह मैं विश्वास आपको दिला सकता हूँ कुछ इसमें करना नहीं सारीरिक विकास कैसा होता है सारीरिक विकास कैसा होता है तो सैसवा उस्था मैं आपको समझाया था कि बच्चे में बच्चे के सरीर में मांस्पेसियां अधिक होती है औ आप देखिए ना बच्चा पैदा हुआ चार महीने बाद आप चार महीने कहीं बाहर चले जाए ये तयारी वायरी करने और आपके घर में कोई नया सिसु पैदा हुआ है चार महीने आप बाहर रहो चार महीने के बाद जाओगे देखोगे तो बहुत चेंज हो जाएगा सारी सारीरिक विकास में तीब्रता पाई जाती है क्योंकि मानस्पेसियां ही होती है सरीर में और मानस्पेसियों का विकास बहुत तेजिस होता है लेकिन जब बालक बाल्यावस्था में पहुंचता है तो मानस्पेसियों का रुपांतरन हड्डियों में होने लगता है समझ जाओ क RCC बनने लगता है, तो प्रक्रिया थोड़ी सी मंद पड़ जाती है, यानि कि किस तरीके से आप इसको समझोगे सारीरिक विकास को, सारीरिक विकास को किस तरीके से समझोगे, तो जो 6 से 12 वरसे की उम्र होती है न, इसको दो चरण में आप विभक्त कर दो, एक को बोल दो ध्यान रखना संचे काल की बात नहीं कर रहा हूं, संचे काल, और एक दूसरा हम कर देंगे, परिपाक काल, इस रूप में परिक्षा में प्रसन बनता है, इस बात का आप ध्यान रखिएगा, परिपाक काल, ये किवल सारीरिक विकास को ले करके है बाल लेवश्था में, सं अभी जश्ट सहिस्वा वस्था से बाहर निकल करके धीरे धीरे बाल्य वस्था की तरफ बढ़ रहा है इसका मतलब आचानक से सारीरिक विकास मंद नहीं हो जाएगा हमने पहले ही समझा दिया कि मनुष्य के विकास के दौरान कोई भी परिवर्तन आचानक नहीं होता है धीर वर्स में थोड़ी सी मन्द होगी तीसरे वर्स में और मन्द होगी चोथे वर्स में और मन्द होगी पांचमे वर्स में और मन्द होगी छटमे वर्स में और मन्द होगी सातवे में और मन्द होगी आठमे में और मन्द होगी नवे में और मन्द होगी लेकिन जब नौ से ब परिपाक काल के तुलना में यहां पर सारी रिख विकास में इस्थिरता आजाती है बस खाली आपको यही दो पॉइंट दिमार्ट में बैठाना होगा यह सारी रिख विकास की जो इस्थिरता या मंदता होती है वो हड़ियों के निर्माड के कारण ऐसा होता है तो एक की तरफ हम लोग आगे बढ़ेंगे दूसरी विशेष्टा को समझें मानसिक विकास को ले करके हम लोग समझें मानसिक विकास कैसा होता है चलिए मानसिक विकास को देखा जाए बाल्य वस्था में मानसिक विकास कैसे होता है बाल्य वस्था में मानसिक विकास कैसे होता है तो इसका एक सब्द हो गया मंद गती से होता है क्यों सहिस्वा वस्था में अमने बताया था कि मानसिक प्रक्रियाओं में तीब्रता पाई जाती है मानसिक विकास की प्रक्रिया में तीब्रता सहिस्वा वस्था में इसलिए पाई जाती है क्योंकि नया नया पैदा हुआ है तो उसे बहुत कुछ सीखना है उसको अपने environment के साथ adjustment अस्थापित करना है तो ज्यान को आत्मसाथ करता है लेकिन बाल्य वस्था में जब वो बालक पहुंचता है तो वो वास्तिविक्ता की परक उसके मस्तिस्क में आ जाती है मूर्त वस्थूओं के संदर्व में वह तारकिक विसलेशन करने की योग्यता धीरे धीरे अपने अंदर जाकरित कर लेता है इसलिए जो कुछ भी सीखता है उसको तरकों की कसवटी पर कस करके उसको सीखता है तो एक लाइन में इसका answer हो जाएगा कि मानसिक विकास में मंदत इसलिए आजाती है क्योंकि इस सवस्था में बालक विबिन प्रकार की मानसिक विकास के धारन कारने के कारन मानसिक विकास की प्रकरिया मंद हो तो जाहिर सी बात था कि वो पीछे हो जाएगी, तो शैस्वाव भॉस्था में जो मांसिk प्रक्रिया ना खाली गारी के समान दोड़ता है, सीख्ते हुए, आकलन करते हुए, आउल ओकन करते हुए, आगे निकलता है, बाल्य वस्था में मानसिक विकास की प्रक्रिया में सवारियां बैठते हैं, सवारियां कौन होती हैं, मानसिक सवारियां, मानसिक योग्यताओं की सवारियां, तीसरे पर हम चलते हैं, तीसरे को देख लेते हैं, संबेग को लेकर के, अभी हमने आपको समझा दिया, कि सैस्व काल होता है क्योंकि यहाँ पर बच्चा अपने संबेगों पर कंट्रोल प्राप्त कर लेता है नियंतरन प्राप्त कर लेता है इसलिए रास ने इसको मिथ्या परिपक्वता का काल भी कहा है क्योंकि जब संबेग इसके कंट्रोल में रहेंगे तो इसके अंदर चंचलता हो ता क्या है बालक ही होता है एक प्रकार के इदम की बात हो गई इदम वो नहीं मनोबि विसलेशन फ्रायड वाला थेक है यह इदम मित्या परिपक्वता से समभंधित हो गया तो संबेगों के नजरिये से यह नियंतरित अवस्था होती है संबेगों में बाहुल्य वस्था नहीं है यहां बालक कलपना लोग से उतर करके वास्तविक संसार से जुड़ता है यानि कि वास्तविक जगत से संबंध अस्थापित कर लेता है बालक वास्तविक जगत से संबंध इस वस्था में बच्चे का अस्थापित हो जाता है इसका मतलब यह है कि आप बालक कलपना में ही नहीं जीना पसंद करता है अपने इर्द गिर्द की बिभिन प्रकार की वस्तूओं, बेक्तियों, अस्थान और घटनाओं के बारे में जानने का प्रयत्न करता है सिंपल उधारन समझाएं आपको आपको इन नई वस्तू लेकर के आईए नई वस्तू के वडिशन करने के नजरिये से देखेगा अपकी प्रकृर्याओं को देखेगा बाकी कुछ नहीं करेगा लेकिन जो पाल्या वस्तूओं का बच्चा है वो आपके काम में हाथ बटाने का प्रयत्न करेगा क्योंकि ति उसी प्रकार की प्रवित्ति जागृत हो जादी उपने आपको मेच और समझ रहा है और एक चीज़ 558 को वह नहीं को प्रवित्त करेंगा तो यह होता है कि वह वास्तविकता को समझने और उर प्रखने की प्रवित्ति उनके अंदर पाये जाती है इसी कारण से वो इन चीजों को इस तरीके से सीखते हैं आप ये जितनी विसेश्टा हैं हमने आपको समझाया चारो सबसे पहले हम इसको सिख्छन से जोड़ देते हैं कि कैसे आप इन विसेश्टाओं का अध्यन क्यों कर रहे हो आप स्वार्थी नजरिये से निर्मार होने लगता है तो हट्टिया मजबूत भी तो होनी चाहिए निर्मार से ही तो मतलब नहीं है उसको मजबूती मिलनी चाहिए और आपको पता है कि मजबूती कैसे मिलेगी जब बालक वर्काउट करेगा तब न मजबूती मिलेगी उसको मेहनत करवानी पड़ेगी तब ब्यायाम और खेल को आप अपने सिक्षन प्रक्रिया में सामिल करेंगे इससे दो चीजों को फायदा मिलेगा खेलों के मात्यम से बच्चे का सामाजिकता का विकास होगा तारगिक छमता का विकास होगा विबिन प्रकार के काउसलों का विकास होगा उसके साथ है साथ, उसके सारीरिक विकास के प्रक्रिया को भी संतुष्टी मिलेगी, उसको भी आप एड़ेस्ट कर पाओगे, सारीरिक विकास को भी एक नई दिसा आप दे पाओगे, जो दिसा देनी चाहिए, वही कंडिशन यहाँ पर होगी मानसिक विकास की बात करेंगे, आपको पता हो गया है जे टीचर कि बाल्यावस्था के बच्चों में मानसिक बिकास की प्रक्रिया मंद हो जाती है क्योंकि विभिन प्रकार की मानसिक योगताओं बालक धारन करने लगता है तो जब AIG Teacher आपको यह बात पता है, कि बालक मानसिक योग्यताओं को धारन कर रहा है, तो आप उसमें उसका support भी करेंगे, यदि बालक कुछ नए सीखने का प्रेटन कर रहा है, तरपों के मद्यम से कुछ चीजें जानने का प्रेटन कर रहा है, तो आप उसमें उसका कि वो हमानसिक योग्यता उसके मस्तिस्क में और बेटर तरीके से विक्सित हो जाए जैसे मेमोरी का विष्टार होता है बच्चे का उसके मेमोरी का विष्टार होगा तो आपको उसके मेमोरी पर वर्क करना पड़ेगा आपको कि अलग अलग चीजें नई नई चीजें उसके मेमोरी में जोडने का प्रयास करिए तो यही तो आपके टीचिंग कला हो गई यही तो आपका टीचिंग कौसल हो गया सिक्चन कौसल हो गया तीसरी बात है आपको यह पता है कि यहाँ पर सामबेगी की स्थिरता हो जाती है बच्चे में और जब सांबेगी की श्थिरता हो जाएगी तो आपको यह भी पता है कि वह मैचुर बेक्ति के जैसा बेवार करने का प्रियत्न करेगा लेकिन मैचुर तो है नहीं ना इसलिए कई बार वो आपनी मैचुरटी के कारण वो बालक खुद को मैचुर मानता है खु तादी बनने का प्रियत्न कर रहा है तब वहां पर आप बहुत प्यार से बहुत स्नेय से बाबु भाईया प्यारे दुलारे कह करके आप उसको उसी व्यवार के जानकारी दीजिए जो उसके उस उम्र में फायदेमंद होगी आप उसे डाटिये डपटिये नहीं आधिकांस प्रतेग बातों पर भयपैदा होगा ऐसा नहीं करना है वो उसके उम्र की दिशिर्टा है कि वो मैचेवर्टी दिखा रहा है लेकिन मैचोर है नहीं तो इसको आपको समझना होगा कि बच्चा मैचोर्टी दिखा रहा है लेकिन मैचोर है नहीं तो आपको प्यार से समझाना होगा कि बेटा आप अभी छोटे हो ये सारे काम बड़े लोगों का है रिस्क नहीं लिया करते और अगर कर भी रहो तो पहल वा उस्था में कलपना में था, बाल्य उस्था में आया तो वास्टविक्ता से जुड़ा, तो आपको है जे टीचर इस बात को स्विकार करना होगा, क्यों आपने इर्द गिर्द की वस्थूओं और बेक्टियों के बारे में अगर बहुत को जानने का प्रयास कर रहा है, तो आप उसकी जनकारी को अबलेबल करवाओ, उपलब्ध करवाओ, दैनिक जीवन से संबंदित तमाम प्रकार की वस्थूओं पर उसकी जिग्यासा बनेगी, कि वो उसको सीखे और उसको जाने, तो आप उसमें उसकी हेल्प करिए, मदद करिए, वो सीखे उसको और वो जाने ताकि उसके ज्यान का विष्थार हो सके, उसकी मानसिक योग्यता को एक सही आयाम मिल सके, एक और विसेष्था पर हम लोग फोकस कर लेते हैं, अगले पेच पर चलते हैं, एक और विसेष्था को देखते हैं, आईए, एक विसेष्था ले लेते हैं, क्या, जिग्यासा की प्रवित्ति पाई जाती है, जिग्यासा की प्रबलता, जिग्यासा की प्रबलता, ऐसा नहीं कि ये जिग्यासा की प्रबलता अचानक यहीं पर हो जाती है, हमने आपको समझाया था, कि जब बालक सैस्वा वस्था से निकल करके बाल्य वस्था की तरफ बढ़ता है, अगर सर जिग्यासा की प्रबलता यहां पर पाई जाती है। और जिग्यासा का मतलब जानने की इक्षा और जहां जानने की इक्षा हुई वाक्यों तथा कैसे का प्रस्ण आवस्यक है कि आएगा उसको दबाना नहीं है मारना पीटना नहीं है बच्चा कोई प्रस्ण पूछ दिया आप फ्रस्टियेट मूड में हो आई जिटीचर घर से जगड़ा उगड़ा करके गए हो अपने हित्मित्र के साथ अपनी पतनी के साथ अब वह एक रोध बच्चे पर उड़ा दो कि अभी अभी आये हैं घर से मूड खराब है तुम क्यों तथा कैसे करने लगे लेकर के तमाम बातों को इंद्र दनुस आसमान में दिखा तो वो पूछने का प्रयत्न करने लगेगा कि गुरु जी कहीं इतना रंग बिरंगा ये कैसे बन जाता है नाम तो उसको पता ही होता है आप आप से पूछे कि गुरु जी है कैसे बनता आपको लगेगा कि इसको समझाने में बहुत जटिल प्रक्रिया इसके समझ में नहीं आएगा आप दाट के बगादो चलो बगो तुमारे बस की बात नहीं बढ़े हो करके वह क्या क्या सीखेगा आप काहें के लिए टीचर हो सिखाओ न उसको बताओ उसको जो उम्र है उसी उम्र के काईडिंग सिखाओ न सरल जानकारी दे दो कुछ जानकारी उसको दे दो उसके जरीए वो संतुष्ट हो जाए बाद में उसका विकास जब होगा वह खुद बखुद जान लेगा बच्चे अपने ग्यान का निर्मार सोयम करते हैं प्याजे भी काता है वाइगोट्सकी भी काता है बस थोड़ी सी अगर मदद मिल जाए तो उसमें चारचांद लग जाएगा सोने पर सुहागा हो जाएगा तो आप उसकी मदद करिए help करिए क्यों तथा कैसे के प्रस्ण वो करे तो उसको अधिक से अधिक जानकारी देने का प्रेत्न करिए ताकि ज्यान का निर्मार और बहतर बालक कर सके एक चीज़ और है एक दिसेस्ता नहीं रहते ओगर आधते पकड़ लिया है आधते पकर लिया है तब तो बहया किस्तोरभास्था ये यादत पड़ी रहेगी मम्मीखाना खाना है मम्मी पर डिपेंड कर रहा है यह तक ही पहले अब तो घर में ही सारे सुभिदायां हो जाती थी अपन लोग के बचपन में क काहानियां सुने होते थे जानवर वनवर की काहानियां सुने होते थे तो जब हम गए अपनी पीडा को दूर करने के लिए बाहर तो एक नई पीडा आ जाती थी मस्तिस्क पर कि कोई पीछे से अटायक ना कर दे तो मम्मी के लिवा के जाते थे अब वो बच्पन था वो हम लो प्रवित्य होती है एक समय के बाद वो खतम हो जाती है लेकिन अगर उसको खतम करवाने का प्रयतन ना किया गया ने तो आदत बन जाएगा तो बड़ा होने के बाद भी बाल्ले वस्थाम जाने के बाद भी आंग उठा चूशते रहेगा कितना अच्छा लगेगा बच्चा ब्यवार बदल जाएगा ना उसका उसी तरीके से यहां पर जो है पर निर्भरता बच्चे की जो सैस्वावस्था की पर निर्भरता होती है वो स्वयम पर निर्भर करने लगता है अना स्वयम पर निर्भर करने लगता है बच्चम आत्म निर्भरता आप कह सकते हैं या स् सामबेगी काव स्यक्ताओं को ले करके बच्चा स्वयम पर निर्वर करने लगता है। इसका मतलब है कि इस उम्र में बालक नहाना, धोना, खाना, पीना, इत्यादी क्रियाएं वा स्वयम से करने लगता है। अपने आप से करने लगता है। इसके लिए वो किसी पर पाई जाती इस सवस्था में, इस सवस्था के बच्चों में राचनातमक प्रवित्ती पाई जाती है, राचनातमक प्रवित्ती का मतलब होता है, राचना का तात्परी होता है निर्मार से, इस सवस्था के बच्चों में क्रियेटिविटी बिक्सित हो जाती है, कोई न कोई, प्रतिक बच्चे में क्रियेटिविटी पाई जाती है, उसी क्रियेटिविटी का निखार किसी में अधिक हो जाता है, किसी में कम होता है, जैसे कोई संगीत में कुछ गाना गुनगुनाना नाचना इत्यादी जानता है, कोई कलाकारी में जानता है, कोई कुछ जानता है, अबर ऊस्टार के बच्चांट में रचनातंमक प्रवित्या जाती है। पर ऊस्तार के विकास को सबस्ता राचनातंमक प्रवित्या तो इसकर बच्ची सिलााी कड़ाई की दिसा में जडी है तो अब इतनी उमर में यह सारी बारिकिया तो नहीं सिखाए जा सकती है लेकिन जितनी हो सकती है जितना आप से हो सकता उतनी रचनातमक्ता के विख्सित होने का औसर विद्ध्यले में जरूर उपलब्द कर वाए नेत्य संगीत, खेल खूद किसी ने प्रभित्ति पाई जाती है, संग्रह प्रभित्ति पाई जाती है, संग्रह प्रभित्ति का मतलब है न, कलेक्टिब नेचर होता है, किसी भी वस्तु को, इस उम्र में वस्तु को इकठा करने की आदत पाई जाती है, आप अपना याद करो बच्पन, कि पेन खतम हो गई है, घ पढ़ने वाले हैं, दीदी, भाईया, कोई भी पढ़ने वाला है, वो जो पेन खतम कर देते थे लिख करके न, अगर वो फेंक देते थे, तो अपन को बुरा लगता था, उस कलम को भी उठा करके हम रख लेते थे, कापी, किताब, जाहे जिसकी मिले, उठा करके अपने बैग में रखना, पत्थर, कंचा, जो गोली खेलते थे, उसको, जितनी वस्तुएं संग्रहित हो जाएं, वो सारी वस्तुएं रख लेते थे, बच्चियां क्या करते थे, बड़ी दीदी का, मम्मी का, किसी का भी, जो कपड़ा होता था, डुपटव, पट़ा, जो वो लोग, इ चिकना चिकना पत्थर आता था, बच्चपन में, देखो, वो पत्थर हम लोग बालू में गुस गुस करके, निकाल करके, इकठा करते थे, दीपावली पर दीप जलते थे, उन दीप को इकठा करने की एक आदत पाई जाती, कि सुबह चारे बजे उट जाना, दीप को प्रवित्ति पाई जाती है बाल्य वर्ष्था में, इसलिए आप जान रहे हो, क्योंकि इस प्रवित्ति के कारण बच्चा चोरी भी कर सकता है, क्योंकि बच्चा चाहता है, कुछ भी चोरी करने की प्रवित्ति यहीं से विक्सित होने लगती है, अगर ध्यान नहीं दिया गया तो और आपको समझना होगा कि ये संग्रह प्रवित्ती क्या दिशा दे सकती है बच्चे को तिसलिए संग्रह प्रवित्ती सवस्था के एक प्रमुक्स भाव में पाया जाता है एक चीज और है यहाँ पर भ्रमड की प्रवित्ती पाया जाती है इस सवस्था में भ्रमड की प्रवित्ति पाई जाती है घूमने फिरने के जिसको कह सकते हैं ब्रमर प्रवित्ति पाई जाती है अनावस्यक रूप से घूमने फिरने की अना ये मतलब ये इतना अपने आपको मुक्त बना देना चाहते हैं कि पूरी दुनिया का चक्कर लगा करके सब को जान लेने का प्रियतन करते हैं और ये जो उम्र होती है घोमने फिरने की जो सुभाव होता है ये सामानेता जब आप बच्छपन में पहंचोगे, चीज़ों को याद करोगे, तो साइकोलोजी और आपकी तयार होगी. तो गुरू जी कर अंगुली दिखा कर चोटा काम करने जा रहे हैं। यह भी करते थे, कि बड़ा काम करने तीन लोग जा रहे हैं। अकेले में तो होगा नहीं, काहें कि मज़ा नहीं आएगा, वहें से देरे से कल्टी मार लेते थे, कहीं पुलिया हो गया, कहीं बाग हो गया, कहीं पुखरा हो गया, कहीं भी तलाब हो गया, वहें जागर के कुछ देर इंटर्टेन कर रहे हैं, मस्ती कर रहे हैं, घूमने कर कारण बच्चा अनावस्यक रूप से समय बेतीत करता है, समय को बर्बाद करता है, कख्छाइं छोड़ करके विद्यले से बाहर निकल जाने का प्रयत्न करेगा, इस बात को एजे टीचर आपको समझना बहुत आवस्यक है, इसलिए आवस्यक है कि आप जानों की घूमने फिरने की प्रवित्ती सवस्था में पाई जाती है, यह एक अवस्था का प्रमुक्ष सुभाव होता है, इसलिए समय समय पर स्काउटिंग का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा, आप बच्चों को भ्रमर पर ले जाएंगे, दो फाइदा आपको हो जाएगा, एक तो इनके घूमने फिरने के प्रवित्ती का तुष्टी करन हो जाएगा, दूसरा जिस अस्थान पर ले जाएंगे, वह भावगोलिक और इतिहासिक नजरिये से महत्पूर्ण अस्थाल होगा, तो बच्चों को अपने देश के गवरोसाली इतिहास के विसे की जानकारी भी प्राप्त हो सकती है, उसके भौगोली कस्तल की विसेस्ताओं की जानकारी बच्चे को प्राप्त हो सकती है तो इस प्रकार से बच्चा सूचम से सूचम जानकारियां प्राप्त कर लेगा अपने भौतिक जगत से, अपने भौतिक दुनिया से तो ये प्रवित्ति हो गई एक प्रकार की भ्रमड करने की प्रवित्ति भी हो गई दूसरी बात हम करेंगे एक और विसेशता की बात करेंगे सामाजिक विकास की बात करेंगे जब सामाजिक विकास तो इसको हमने सैस्वा वस्था में ही समझा दिया था कि सैस्वा वस्था के प्रारंब में सामाजिक्ता नहीं पाई जाती है बज्जे में प्रारंब में सिसू ना तो सामाजिक होता है ना ही आसामाजिक होता है लेकिन जैसे जैसे वो सैस्वा वस्था से बाल्य वस्था की तरफ बढ़ने लगता है उसमें सामाजिक्ता का विकास होने लगता है क्योंक लेकिन बाल्य वस्था में आ करके वो पूरा एक बहतर गैंग बना लेता है और किस्वरा वस्था में उस गैंग का वो सक्करी सदस से बन जाता है इस तरीके से आप गैंग को समझो यह प्री गैंग एज बाल्य वस्था है गैंग एज किस्वरा वस्था गैंग का सक्करी सदस से हो जाता है यानि अब उसके गैंग के प्रतेक सदस से उसको प्रभावित करने लगते हैं पहनावे से भी खान पान से भी तो यहाँ पर बाल्यावस्था में बच्चा समूह बनाता है इसलिए एक और भी सेष्टा आप कह सकते हो सामोहिक प्रवित्ति की भावना होती है या सामोहिक प्रवित्ति की जो भावना होगी उसका भी तुष्टी करन हो जाएगा और उसको आप अपने इस्तेमाल में भी ले लोगे और आपको ये पता है कि सामाजिक विकास यहाँ पर जब सामोह बनेगा तो सामाजिक विकास होने लगेगा इसलिए सामोह में बाट करके बच्चों को सामाजिकता के विकास से संबंदित क्रियाओं को करना होगा ऐसे नाटक करवाने चाहिए ऐसी कहानिया उनको समोह में सुनानी चाहिए जिसमें बच्चे के नैतिकता का डिवलेप्मेंट हो सके और उसके सामाजिकता का भी विकास हो सके इन दोनों को भी उप् लेंगे काम प्रवित्ती की भावना काम प्रवित्ती की भावना यहां पर क्या होती है सुन्ने हो जाती है जो सैसवा वस्था में काम प्रवित्ती होती है वह प्रबल रूप में होती है प्रबल रूप में होने का मतलब है कि उस तरीके की काम प्रवित्ती नहीं पाई जाती ह जैसा बड़ो में पया जाता है यहां कि काम प्रवित्य जो होती है सहिस्वा वस्था की उसके कारण वह माता के अस्तन्पान करता है विभिन प्रकार की वस्थीओं को उठा करे मुख में रखने का प्रेत्न करता है अपने ही हाथ पैर की अंगूठों को चूसने का प्रेत्न करता है, वो जो काम प्रवित्ती सहस्वा वस्था में होती है, वो यहाँ पर सुन्ने हो जाती है, यानि कि काम प्रवित्ती के नजरिये से यह वस्था सुन्ने वस्था होती है, पुना किस्वरा वस्था में काम प्रवित्ती की भावना जागरित हो जाती तो ये कुछ महत्य पूर्ण परिक्षा में पूछी जाने लायक विसेश्था हैं हमने आपको बाल्य वस्था की समझा दिये आप प्रिवियस येर के पेपर उठाईए वैसे हम प्रैक्टिस करवाएंगे तो क्योस्चन ये सब रखेंगे आप देखिएगा प्रिवियस येर क इतना ही उमीद करता हूँ कि आपको बाल्य वस्था बेहतर समझ में आई होगी और आप जब सेल्फ इस्टेडी करेंगे तो आपकी हेल्फ हो जाएगी कि बाल्य वस्था को आप एक्जेक्ट समझ पाओगे आप हमारे यूपी टेट बैच से जुड़ना चाहते हैं तो आपको बैच से जुड़ने से संबंदी चानकारियां प्रतान की जाएंगी बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार